आयूरवेद समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आप लोग हमारा चेनल आज ही सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए दोस्तो अगर आप सबसे पहले नौटिफिकेशन प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे जो वैल आइकन है उसको भी प्रेस कर खाना खाने के बाद हाजमा बहतर बनाना हो तो इसका चूरन बना कर खाईये और फिर फायदा देखिए वैसे तो अज़वाइन बड़ी ही काम की चीज है मगर इसका एक फायदा मोटापे को भी कम करने के काम आता है जी हां ये बात काफी कम लोग जानते हैं कि अजवाइन का पानी रोज सुभे खाली पेट पीने से मोटापा प्राकवर्तिक रूप से घट जाता है मोटापा कम करने के लिए अकसर लोग गरम पानी में नीबू पीते हैं जिसे शरीर के विशेले तत्व बाहर निकलते हैं ना कि बजन में कम ही आती है तो दोस्तो बिमारियों में कैसे ये लावकारी है अजवाइन का पानी हम देख लेते हैं और अजवाइन का पानी बनाने की विधी भी हम देखेंगे जिसे की मोटापा घट जाए अजवाइन का पानी पीने से शरीर का मेटवोलिजम बढ़ता है जिसकी वज़े से कार्व तता फैट बर्न होने लगता है अगर आप भी अपने बढ़ते हुए वज़न से परिशान है तो कुछ दिनों तक इस नुस्खे को आजमाई और फिर इसका असर देखिए तो आईए अब जान लेते हैं कि अजवाइन का पानी कैसे बनाना है इसकी विधी क्या है और रिजल्ट पाने के लिए हम को किन किन चीज़ों का परहिज करना है दोस्तो बहुत सारे लोग कमेंट में कहते हैं कि भाया इससे कोई फाइदा नहीं हो रहा है आप लोगों को पागल बना रहे हैं आप पतानी क्या चीज़ बताते हैं मैं उन दोस्तों के लिए बता देना चाहता हूँ कि कोई भी आयुरवेद का नुस्खा तब तक दोस्तो नहीं पहुंचता है तो आप घवराईये नहीं आप परहेज भी रख लिए आपको परहेज रखना बहुत जरूरी है क्योंकि हम आपको साथ साथ में परहेज भी बताते हैं अब अज़वाईन का पानी कैसे बनाना है ये भी ज़रा देख लीजी आपको क्या करना है सबसे पहले आपको 50 ग्राम अजवाइन लेनी है, फिर अजवाइन को एक ग्लास पानी में रात भर के लिए भिगो कर रख दें और सुभे पानी को छान लें, उसके बाद पानी में एक चमच शहद मिक्स करें और सुभे खाली पेट पी लें, यदि आप चाहें तो उसी अजवाइन दिन लगातार पीएं, उसके बाद आपको फाइदा मिलेगा, वैसे तो इसका फाइदा आपको कुछी दिनों में दिखने को मिल जाएगा, अगर प्रभावी परिनाम चाहिए, तो कम से कम हमें 45 दिन का वक्त तो चाहिए ही, वजन कम होना आपके शरीर के प्रकार पर भी न आप चाबल पूरी तरह से छोड़ दे, रोटियों की संख्या घटा दे, अगर आप दो रोटी खाते हैं तो उसे आधा कर दे, आलू, शक्कर, फास्ट फूड और आईली फूड ना खाएं, भुजन करने के एक घंटे तक पानी ना पिएं, तो दोस्तो आप हमारे द्वार बनाने के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिया आईरवेद समाधान, क्योंकि आईरवेद समाधान है हर रोग का निदान, और हाँ वैद्दी की सला लेना बिलकुल ना भूलें